नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मेरे ब्लॉग में आपका बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स। और मैं हो गई हूँ रेडी और हम जा रहे हैं कहीं घूमने के लिए। तो हम लोग कहाँ जा रहे हैं मैं आपको बताऊंगी, तो ब्लॉग में आप लोग बने रहिए। तो देखिए यहाँ पर काका जी की गाड़ी आ चुकी है और अब हम लोग जाने वाले हैं। फ्रेंड्स तो हम लोग जाने वाले हैं काका जी के घर में और village का नाम है 99। हम लोग 99 में जा रहे हैं। ये काका जी का घर है और वो हमें ना लेने के लिए आए हैं और हम लोग सब उनके घर जा रहे हैं फ्रेंड्स। तो बहुत दिनों से जाने की इच्छा थी, मैंने आपको बताया भी था कि हम लोग एक दिन काका जी के घर जाएंगे। तो बस आज हम लोग वहीं पे जा रहे हैं और मैं आपको अपने साथ में ले जा रही हूँ वहीं पे। तो चलिए चलते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ना हम होटल में रुक गए हैं क्योंकि हम उनके घर ले जाने वाले मिठाइयाँ, तो यहाँ पर सर कुछ मिठाइयाँ ले लेंगे। तो बस हम जस्ट यहाँ पे होटल पे रुक गए हैं और यहाँ से कुछ मिठाइयाँ हम लोग कलेक्ट कर लेते हैं क्योंकि ना हम उनके घर में फ़र्स्ट टाइम जा रहे हैं। तो बस हम लोग अभी पहुँच गए हैं और मैं आपको दिखाती हूँ उनका घर। ये देखिए फ्रेंड्स, ये इनका घर है, बिल्कुल गांव है ये उनका और ये इनका घर है। बहुत प्यारा सा स्वीट सा इनका घर है देखिए। और ये ना बहुत बड़ा इनका आंगन भी है इधर। और चलिए अभी अंदर चलती हूँ और अंदर चल के मैं आपको दिखाती हूँ कि इनका घर कैसा है। बहुत ही सुंदर से इधर से गार्डन है फ्रेंड्स और इधर से हम जाएंगे अंदर। और देखिए हम लोग अंदर आ चुके हैं। और फ्रेंड्स इनके घर में ना बहुत सारे रूम्स है और ये है हॉल रूम, यहाँ पर टीवी वगैरह लगा हुआ है। और इस तरफ देख रहे हैं आप, इधर दो बेडरूम है, इधर देखिए दो बेडरूम है इधर। और इनके घर में ना बहुत सारे कैट्स है फ्रेंड्स। और ये देखिए राशि ने कैट्स को ना यहाँ पर वो कैट्स को ले ली है, उसके साथ खेल रही है। बहुत ही क्यूट्स बस कैट्स के बच्चे हैं यहाँ पर उनके घर में। और इधर से हम लोग जाएंगे पीछे तरफ, इधर किचन रूम है इनका। देखिए यहाँ डाइनिंग है और इधर किचन रूम है इनका। बहुत प्यारा सा इनका ये किचन रूम है। और जस्ट इसके पीछे में भी बहुत सारा जगह है। और ये देखिए यहाँ एक बारांदा टाइप का है, यहाँ पर चूल्हा है और इधर से जाना है पीछे। और बहुत बड़ा सा इनका घर है देखिए, आ, बहुत सारे एरिया में इनका घर है। और इधर से पीछे जाना है, इधर बाथरूम वगैरह है। और इधर आप पीछे देख रहे हैं, गार्डन दिख रहा होगा आपको। यहाँ पे फ्रेंड्स इनके घर में हर प्रकार का पेड़ यहाँ पर देखिए आपको देखने के लिए मिलेगा। बहुत ही हरा भरा सा इनका घर है। और ये देखिए कैट्स के बच्चे दो या तीन हैं फ्रेंड्स यहाँ पर। और ये देखिए ये लोग बहुत ज़्यादा यहाँ पर मस्ती कर रहे हैं। बहुत ही क्यूट से थे ये कैट्स के बच्चे और इनके घर में ना ये रहते हैं हमेशा। और एक है, तीन है, तो कुछ तो इनको खाने के लिए दिए हैं और दोनों देखिए झगड़ के यहाँ पर खा रहे हैं। और मैं आपको ले जाती हूँ पीछे, क्योंकि ना यहाँ अमरूद के पेड़ में देखिए राशि चढ़ गई है और वो ना अमरूद तोड़ रही है। बहुत सारे अमरूद यहाँ पर लगे थे, तो बस वो चढ़ गई है ऊपर। और बहुत सारे पके भी थे यहाँ पर फ्रेंड्स। और ये अमरूद ना बहुत ही ज़्यादा मीठे थे और तो बस हम इसे तोड़ रहे थे। और और इधर देखिए इनका ये बाड़ी है और इधर ना अमरूद के पेड़ है, आम के पेड़ है, इधर नारियल का पेड़ है, लीचू का पेड़ है। बहुत सारे मतलब इन्होंने बाड़ी में अपने पेड़ ही पेड़ लगा लिए हैं। और अभी हम लोग ना यहीं पे हैं क्योंकि काकी माँ ना अभी नहा रही है, तो इसीलिए हम लोग उनके जो पीछे बाड़ी तरफ इधर घूम रहे हैं, उनका नहाना हो जाएगा तो फिर हम लोग, मैं आपको उनसे मिलाऊंगी। तो देखिए इधर ना मैं बाड़ी में आ गई हूँ और मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा था। गांव का ये लुक बहुत ही अच्छा है फ्रेंड्स। चलिए अंदर जा रही हूँ मैं। ये ये इनका मंदिर है, जस्ट हॉल रूम के बाजू में ही इनका मंदिर है देखिए। और काकी माँ ने यहाँ पर पूजा वगैरह कर ली है। तो फ्रेंड्स अभी ना अब हम लोग जाएंगे अभी किचन में, क्योंकि अभी बनाना है खाना, क्योंकि बहुत समय हम लोग यहाँ पे आए हैं तो बहुत ही बहुत समय तक हम लोग बैठे और अभी बनाएंगे हम लोग खाना। देखिए आज ना चूल्हा पे खाना बनने वाला है। और अभी ना काकू को खाना था, काकू को खाना था भजिया। मैं आ गई हूँ यहाँ पर भजिया बनाने के लिए, क्योंकि ना काकू को भजिया खाना था। मौसम बहुत ही अच्छा था तो बोल रहे थे कि चलो सब लोग भजिया खाते हैं। तो मैं यहाँ पर बना रही हूँ फ्रेंड्स बेसन के साथ और प्याज, और यहाँ पर मैंने मिर्ची डाल दिया है और धनिया पत्ता भी मैंने यहाँ पे डाल दिया है। और इनका किचन ना बहुत ही बड़ा है और बहुत ही ज़्यादा सुंदर है फ्रेंड्स। और ना मैं यहाँ सबके लिए बना रही थी, क्योंकि काकी माँ ना यहाँ पर जो चिकन लाए थे ना, काका जी ना चिकन लेके आए थे, तो बस उसको वो साफ़ कर रही थी, इसीलिए मैंने बोला कि मैं ही आ, बना लेती हूँ। और ये हमारी काकी माँ है देखिए।
ये काका जी है हमारे और ये है काकी माँ और ये ना बहुत सारा चिकन यहाँ पे लाए हैं, उसे ना ये साफ़ कर रही थी। ये देखिए बहुत क्यूट सी है ये। फिर चिकन भी लाए थे, मछली भी लाए थे, बहुत सा, सा चीज़ यहाँ पे आज बनने वाला है। तो देखिए मैं ना यहाँ पे गरम गरम सबके लिए भजिया बना रही थी और सबको मैं दे रही थी। इधर मसाला वगैरह भी कट हो रहा था।
देखिए मेरा भजिया हो गया।
नहीं मैं अभी सबको दे देती हूँ। और अभी ना इसमें मैं थोड़ा सा धनिया पत्ता भी डाल दी हूँ कट करके, तो उसको अच्छी तरह से मैं मिला लूँगी। और थोड़ा सा नमक भी कम था तो मैंने थोड़ा सा नमक भी डाल दिया है। तो अभी ना आ, थोड़ा सा नमक इसमें मैं डाल दूँगी और फिर बाकी भजियों को मैं इसमें बना लूँगी। क्योंकि ना मछली वगैरह यहाँ पे कट हो रहा है और सारे मसाले भी अभी तक बने नहीं थे, तो सोच रहे थे सभी लोग कि बैठ के सब लोग एक जगह भजिया खा ले खा लेंगे। तो मैं यहाँ सबके लिए बना रही थी और बिल्कुल अपनापन सा लग रहा था फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा लग रहा था और बिल्कुल अपने घर जैसा। और बहुत ही ज़्यादा ना काकू काकी माँ बहुत ही अच्छे हैं, बिल्कुल अपने घर जैसा मुझे लग रहा था और मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था फ्रेंड्स, क्योंकि ना इन लोग ना बिल्कुल एकदम अपने आ, मतलब बहुत ही ज़्यादा प्यार करते हैं हमें, तो मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा था। तो चलिए अभी मैं भजिया वगैरह पूरा या भजिया यहाँ पे कंप्लीट कर लूँगी। ज़्यादा तो नहीं बनाई हूँ, पर थोड़ा सा ही यहाँ पर मैं कंप्लीट कर लूँगी। उसके बाद बनाना है खाना। और यहाँ देखिए सर ना मसाले को यहाँ पर बना रहे थे हमारे साथ में, और हम लोग यहाँ पर बात बातें भी कर रहे थे और मसाले वगैरह यहाँ पर कंप्लीट कर रहे थे। और मैं आ गई हूँ यहाँ खाना बनाने के लिए, क्योंकि मैंने ना काकी माँ को बोला कि मैं ही बनाती हूँ खाना, आप बस मुझे सारे सामानों को यहाँ पर रेडी करके दीजिए और मैं फिर खाना बना लेती हूँ। तो वो ना मुझे सारे चीज़ें ला के दे रही थी और मैं ही यहाँ पर खाना बना रही थी। और फ्रेंड्स मैं ना आज बहुत सालों के बाद यहाँ पर चूल्हा में खाना बना रही हूँ, तो मुझे ना धुआँ से बहुत ज़्यादा मतलब थोड़ा सा परेशानी हो रहा था।
तो और फिर भी मैं बना रही थी क्योंकि ना वो मसाला वगैरह मुझे पीस दे रही थी तो मैंने ही जस्ट बोला कि मैं ही बनाती हूँ, मुझे अच्छा लग रहा था। और चूल्हा में बनाने से ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है फ्रेंड्स, इसीलिए इसी में बना रहे थे हम लोग सब बैठ के एक जगह और बहुत ही ज़्यादा एंजॉय हो रहा था। ऐसा लग रहा था कि हम लोग आए हैं पिकनिक में और पिकनिक में जैसे खाना हम लोग बनाते हैं मस्ती करके, बस वैसे ही बन रहा था। सब लोग मेरी बस हेल्प कर रहे थे और मैं यहाँ पर बना रही थी देखिए, लेकिन ना मुझे धुएँ से बहुत ज़्यादा थोड़ी सी परेशानी हो रही थी क्योंकि मैं हमेशा घर में गैस में ही बनाती हूँ। वो फिर भी अच्छा ही लग रहा था, सब लोग बस पास में बैठे थे मेरे। और अभी ना यहाँ लगभग खाना सब कुछ ही बन चुका है, बस लास्ट में चिकन ही बनने वाला है तो उसे मैं बना लूँगी। और चावल भी यहाँ पर बन चुका है। देखिए हमारे जो दाल है, दाल बन चुकी है यहाँ पर और यहाँ पर मछली की सब्ज़ी बन चुकी है। और ये ना बहुत बड़ी मछली थी, देखिए इसकी सब्ज़ी भी यहाँ पे बन चुकी है। और लास्ट में बस अभी यहाँ बनने वाला है चिकन। और ये देखिए लगभग चिकन बनने ही वाला है, टेस्टी सा यहाँ पर। और यहाँ पे सलाद वगैरह भी कट हो चुका है, बस अभी खाने की तैयारी करनी है। ये फ्रेंड्स मैंने ना आ, खाना मेरा यहाँ बन चुका है और मैंने यहाँ पे अभी हाथ मुँह को धो लिया है क्योंकि ना बहुत ज़्यादा यहाँ पे धुआँ था और बहुत ज़्यादा गर्मी भी लग रही थी। तो यहाँ पर हमारा सारा खाना बन के तैयार हो चुका है देखिए। और अभी काकी माँ ना थोड़ी सी सफाई वगैरह यहाँ पे कर रही है, तो यहाँ पे हम लोग सफाई वगैरह कर लेंगे, उसके बाद हम यहाँ पे खाना खा लेंगे। काका जी ना कहाँ तो गए हैं दो कुछ समय के लिए, बस वो आ जाए तो यहाँ पर हम लोग खाना खा लेंगे। और राशि ना यहाँ बिल्लियों के साथ बहुत ज़्यादा मस्ती कर रही है, उसे बहुत ही अच्छा लग रहा था। तो चलिए अभी हम लोग खाना खा लेते हैं। और हम लोग यहाँ पे सब लोग साथ में बैठ गए हैं और ना काकी माँ सबको दे रही थी और हम लोग यहाँ पे सब मिल के खाने के लिए बैठ गए हैं। और वो ना काका जी की सासू माँ हैं जो हमारे साथ बैठ के खाना खा रही है। और यहाँ पे ना बहुत कुछ बना था फ्रेंड्स, भाजी, सब्जी, दाल और मछली, मटन, बहुत कुछ बना था। और काकी माँ काकी माँ ना सबको दे रही थी फ्रेंड्स और ना बहुत कुछ दे रही थी। और काकू बस मुझे बोल रहे थे कि उसे ये दो वो दो, पर इतना सारा तो मैं नहीं खाऊंगी, लेकिन दोनों ना मिलके बस मुझे बोल रहे थे ये खा लो वो खा लो, और दे रहे थे मेरे प्लेट्स में बहुत सारा और मैं इतना नहीं खा पा रही थी। नगना बस बहुत ही अच्छे हैं और ना बस हमें बस दे ही रहे थे प्लेट में पूरा बस भर ही रहे थे, ये खाओ वो खाओ। आ, तो फिर ना बस मुझे उतना नहीं खाना था, पर फिर भी मेरे प्लेट्स में दे रहे थे और बहुत ही अच्छा लग रहा था।
और ना देखिए बहुत बड़ी बड़ी सी यहाँ पर मछली थी और काकी माँ ना देखिए काकी माँ ना बहुत ही अच्छी है और बस वो दे रही थी, पर इतना आ, इतना इतना खा नहीं पा रहे थे हम लोग और सर को भी वहाँ पर दे रही थी वो और सब लोग मिलके बस बिल्कुल यहाँ पर खाना खा रहे थे, बहुत ही अच्छा लग रहा था। और सारी चीज़ें ना फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी थी यहाँ पर। आ, सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सी लग रही थी क्योंकि ना चूल्हे जो है चूल्हा में बना था तो चूल्हा का ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है यहाँ पर। और हमें खाना खाने में ना बहुत ज़्यादा टाइम लग गया क्योंकि बहुत सारी डिश थी और और हम लोग खाना खाते हुए बहुत सारी बातें भी यहाँ पर हो रही थी, इसीलिए बहुत सारा समय लगा और उन लोग ना बहुत ज़्यादा खुश हो रहे थे। और मैंने बोला कि मैं आ, सबका मतलब यहाँ पर वीडियो ले रही हूँ तो काकी माँ को ना बहुत अच्छा लग रहा था। और देखिए अभी बस हमारा खाना ही चल रहा है और इसमें बहुत सारी बातें भी हो रही थी। और हम लोग आए हैं ना फ्रेंड्स तो इन लोग ना बहुत ही ज़्यादा खुश हुए हैं क्योंकि ना बस ये दोनों ही रहते हैं और वो जो ठाकुमा है वही रहती है यहाँ पर। आ, क्योंकि इनके जो तीनों बच्चे हैं ना ये बाहर में आ, काम करते हैं तो तीनों बच्चे बाहर रहते हैं, बस ये तीन जन ही घर में रहते हैं। तो अगर कोई आता है इनके घर में तो इन्हें बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। जैसे आज हम लोग आए हैं ना तो इन्हें बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है क्योंकि बच्चे लोग सब बाहर रहते हैं और बस ये अकेले अकेले ही रहते हैं। तो हम लोग आए हैं तो इन लोग का जो खुशी है ना वो दुगुना हो गया है। बस हम लोगों ने खाना खा लिया है यहाँ पर और मैं आपको अभी इनके बागीचे में ले जा रही हूँ। काकी माँ को फूलों का बहुत ज़्यादा शौक़ है और उन्होंने ना बहुत सारे प्रकार के यहाँ पे फूल्स वगैरह लगाए हैं, पेड़ इनके हैं। और ये देखिए ये गेंदे का फूल कितना बड़ा है फ्रेंड्स, देखिए बहुत बड़ा साइज़ का और बहुत ही सुंदर सा था। और इधर देखिए इनकी जो खेती है मैं आपको दिखा रही हूँ, जहाँ तक दूर दूर तक आपको दिख रहा है पूरा इनकी खेती ही खेती है। ये बहुत ज़्यादा इनके यहाँ पर खेती वगैरह है और इनका घर ना बिल्कुल मेन रोड के एकदम पास में ही है। देखिए मेन रोड आपको दिख रहा होगा, जस्ट पास में ही है। और इन्होंने ना बहुत मतलब हर प्रकार के इनके घर में फूलों का पेड़ है। और हम लोग ना बस यहाँ पर कुछ पिक्स वगैरह भी ले रहे थे याद के लिए कि हम लोग आए थे, तो यहाँ पर कुछ पिक्स वगैरह हमने ले लिया है। तो अभी हम लोग जाने वाले हैं घर क्योंकि ना अभी बहुत ज़्यादा यहाँ पे टाइम हो गया है, साढ़े चार बज गए हैं। तो अभी हम लोग जाएंगे सभी घर। और फ्रेंड्स देखिए इनके घर में आके ना बहुत ही अच्छा लगा। और अभी बस हमने सारे सामानों को रख लिया है गाड़ी में और यहाँ ना काकी काकी माँ ने हमें गिफ्ट भी किया है, देखिए बहुत सारा इन्होंने हमें गिफ्ट भी किया है। तो मैं ना ये आपको घर में जाके दिखाऊंगी। तो चलिए अभी हम लोग जा रहे हैं घर और काकी माँ भी साथ में जा रही है क्योंकि उनको ना थोड़ा सा काम था पखांजूर में। तो बस हम लोग सब अभी गाड़ी में बैठ गए हैं और अभी हम लोग घर जाने वाले हैं। फ्रेंड्स हम इनके यहाँ पे ना सुबह आए थे और सुबह से देखिए अभी शाम होने वाली है और सारा दिन हमने आज यहीं पे बिताया। तो यहाँ पे आके बहुत ही अच्छा लगा। ये गांव बहुत ही ज़्यादा सुंदर है, बहुत ही ज़्यादा हरियाली है फ्रेंड्स यहाँ पर। तो इस तरफ मैं फ़र्स्ट टाइम आई हूँ तो मुझे आ, ना और फिर मैं फिर से आऊँगी यहाँ पर क्योंकि काका जी ना बोल रहे थे कि फिर से आएंगे, आना है हमारे यहाँ पर, तो मैं ज़रूर आऊँगी यहाँ पर फिर से। और अभी हम लोग घर पहुँच गए। तो फ्रेंड्स फाइनली हम घर आ चुके हैं और ये देखिए बहुत सारा सामान है ना काका जी हमारे लिए लाए हैं। आप जानते हो जब भी हमारे घर में आते हैं बहुत सारा सामान वो ले आते हैं, वो बहुत ही अच्छे से है। और अभी ना उन लोग जाने वाले, हमें छोड़कर उन लोग जाने वाले हैं घर। तो अभी मैं उनसे ले लेती हूँ विदा। काकी माँ को मैं यहाँ पर बाय कर लेती हूँ और फ्रेंड्स आपसे भी मैं लेती हूँ विदा। मेरा ब्लॉग अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मुझे अपने कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलती हूँ मेरे और एक नए ब्लॉग में, तब तक के लिए आप सबको बाय बाय, टेक केयर।